Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है 20 जुलाई, बात करेंगे yes bank के बारे में। तो चूंकि आज की तारीख में हमने yes bank के प्राइस को स्टेबल होते हुए देखा है, जिस तरीके से यहाँ पर गिरावट की एक्सपेक्टेशन लोगों ने लगाई हुई थी वैसी बिल्कुल भी आपको देखने के लिए नहीं मिली। डेफिनेटली यहाँ पर जो सबसे बड़ी चीज़ आपको समझनी चाहिए वो ये कि डेफिनेटली कोई ना कोई यहाँ पर खुले बाजार में खरीदारी कर रहा है। ये कौन लोग हैं जो यहाँ पर खरीदारी करने की कोशिश कर रहे हैं? यहाँ मैं आपको एक आर्टिकल दिखाऊंगा जिससे आपको दो महत्वपूर्ण चीजें जानने के लिए मिलेंगी। उससे पहले आप खुद देख सकते हैं यहां पर तकरीबन 3 करोड़ 68 लाख से ज्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है, जिनमें से तकरीबन 1 करोड़ 22 लाख से ज्यादा डिलीवरी देखने के लिए मिल रही है। तकरीबन 33% से ज्यादा डिलीवरी का मतलब क्या है? हालांकि जब यहां पर मेजॉरिटी लोग ये बात बोल रहे हैं कि यहां पर प्राइस जो है वो आपको करंट प्राइस जो देखने के लिए मिल रहा है तकरीबन 19.45 से वो गिरकर 12 रुपए जो कि FPO का इशू प्राइस है वहां पर देखने के लिए मिलेगा। तो डेफिनेटली कोई ना कोई यहां पर गलत है, ये मेजॉरिटी लोग गलत हैं या माइनॉरिटी लोग गलत हैं। तो आप खुद देख सकते हैं कि स्टॉक मार्केट में हमेशा मेजॉरिटी गलत होती है और माइनॉरिटी लोग हमेशा सही होते हैं। वही चीज मैं आपको आर्टिकल में भी दिखाऊंगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं 2800 के लगभग यहां पर बाइंग क्वांटिटी अभी भी लगी हुई है। यहां पर महज तकरीबन एक छोटी सी 1.5% के लगभग गिरावट देखने के लिए हमको मिली थी। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि प्रीवियस क्लोजिंग हमारी 19.80 के लगभग थी और यहां पर 19.45 के लगभग हमारी क्लोजिंग हुई है, जहां पर आप खुद देख सकते हैं कि तकरीबन 18.70 के लगभग हमने लो बनाया और उसके बाद हमको रिकवरी देखने के लिए मिली, यानी कि लोगों ने यहां पर खरीदारी करी है और स्पेशली लोगों ने नहीं, यहां पर कुछ बड़े प्लेयर्स खरीदारी कर रहे हैं। कारण क्या है? देखिए कारण बिल्कुल सिंपल है, क्योंकि यहां पर ओवर सब्सक्राइब करने की कोशिश किन लोगों ने की थी? देखिए बड़े प्लेयर्स ने करने की कोशिश की थी, इंस्टीट्यूशंस ने करने की कोशिश की थी, क्योंकि उनको पता है कि ये स्टॉक आगे चल के टर्न अराउंड कर सकता है। तो मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूंगा कि मेजॉरिटी क्या सोचती है। देखिए मेजॉरिटी एक्सपर्ट जो हैं वो वो ये सोच रहे हैं कि जो प्राइस है वो एडजस्ट होके जो फाइनल इशू प्राइस होगा जो कि तकरीबन 12 रुपए के लगभग है, वहीं पर आपको yes bank का प्राइस देखने के लिए मिलेगा। लेकिन देखिएगा क्या यहां पर ऐसे लोग हैं जो इनको गलत मानते हैं कि नहीं। तो देखिए यहाँ जो Founder हैं इक्विटी 99 के, वो कहते हैं कि ये जो मेजोरिटी लोग हैं ये गलत हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं कि तकरीबन 27 DIIs ने यहाँ पर FPO के लिए सब्सक्रिप्शन करने की कोशिश की है, यानी कि सब्सक्राइब किया है FPO को। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो ये इन्वेस्टर्स हैं इनको स्ट्रांग एक्सपेक्टेशन है कि ये स्टॉक टर्न अराउंड करेगा। तो आपको सबसे ज़्यादा कौन इंपॉर्टेंस देने लायक लगता है? क्या आपको इंस्टीट्यूट Institutions लगते हैं या आपको यहाँ पर जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा ट्रस्ट है। तो उस चीज़ को आपको यहाँ समझना चाहिए। देखिए यहाँ जो एक्सपर्ट हैं जो अभी मेजोरिटी में आपको देखने के लिए मिल रहे हैं, मेजोरिटी हमेशा गलत होती है मार्केट में, इस चीज़ को हमने हमेशा देखा है। यहाँ माइनॉरिटी लोग ही हमेशा ठीक होते हैं और इस चीज़ को आप यहाँ देख सकते हैं। क्योंकि रिटेल निवेशकों ने यहाँ पर बहुत कम भरोसा दिखाया है FPO पे और बहुत कम लोगों ने सब्सक्राइब करने की कोशिश की है। तो आप इस चीज़ को समझ लीजिए कि जिन लोगों ने यहाँ पर सब्सक्राइब करने की कोशिश की है उनको डेफिनेटली यहाँ मुनाफा होगा। इस चीज़ को आप यहाँ पर देख पाएंगे जब इसकी लिस्टिंग होगी। और उसका देखिएगा एक और कारण है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से इंस्टीट्यूशंस को भरोसा है yes bank पर, उतना भरोसा देखिएगा इंडिविजुअल इन्वेस्टर को नहीं है। तो ये दो बातें आप यहां पर समझ लीजिए कि बेसिकली साइकोलॉजिकली भी अगर आप देखेंगे तो यहां पर जो बड़े निवेशक होते हैं वो हमेशा छोटे निवेशकों के अगेंस्ट खेलते हैं। और आप खुद देख सकते हैं कि FPO में छोटे निवेशकों ने कुछ खास इन्वेस्टमेंट नहीं करी है। और हमने ये भी देख लिया है कि आज की तारीख में yes bank का जो प्राइस है वो स्टेबल हो चुका है। उसका मतलब है कि बड़े प्लेयर्स खुले बाजार से खरीद रहे हैं, वो प्राइस को नीचे नहीं आने देंगे जहां पर FPO का इशू प्राइस है, क्योंकि अगर वहां पर प्राइस आ गया तो डेफिनेटली उनको नुकसान होगा और वो बिल्कुल भी नुकसान बर्दाश्त नहीं करेंगे। और इंस्टीट्यूशन जो होते हैं वो बेसिकली अपनी रिसर्च के साथ और एक अच्छा मुनाफा बनाने के लिए ही इन्वेस्टमेंट करते हैं किसी स्टॉक में, इसलिए आपको इंस्टीट्यूशंस के साथ रहना चाहिए। यहां पर देखिएगा जो मेजॉरिटी एक्सपर्ट हैं ये तकरीबन 27 तारीख जब लिस्टिंग होगी FPO की, इनके सुर बदल चुके होंगे और आप खुद समझेंगे कि यहां पर कौन सही था और कौन गलत था। डेफिनेटली यहां पर जो FPO में सब्सक्राइब करने की जिन लोगों ने कोशिश की है डेफिनेटली उनको मुनाफा बनेगा ही बनेगा। वहीं बात करते हैं हमारे टेक्निकल चार्ट पर, तो देखिए टेक्निकल चार्ट पर भी जो स्थिति आप देखेंगे तो आपको सबसे पहले बात समझनी चाहिए कि देखिए अभी के वक्त में जब से यहां पर 75% के लगभग होल्डिंग को देखिएगा यहां पर देखिए ब्लॉक किया गया था, आप खुद इस चीज को देख सकते हैं कि किस तरीके की छोटी-छोटी कैंडल्स हमको देखने के लिए मिली हैं। डेफिनेटली यहां पर जब दूसरे जो FPO के शेयर्स होंगे वो जब मार्केट में आएंगे तो देखिए तब से आपको ट्रेडिंग ज्यादा देखने के लिए मिलेगी। तो देखिए जब ट्रेडिंग ज्यादा होगी तो डेफिनेटली आपको तब ये भाव, यानी कि जो हमारी एक रेंज थी जिसमें yes bank काफी दिनों से फंसा हुआ था जो कि 24 से 30 रुपए के लगभग है, तो देखिए इसमें लौटकर और तभी देखिएगा हम तकरीबन 30 रुपए के ऊपर निकलते हुए दिखाई पड़ सकते हैं, क्योंकि तभी देखिएगा यहां पर जब शेयर्स अपने हाथ बदलेंगे तभी आपको यहां पर ऊपरी भाव पर जो लोग खरीदेंगे तभी यहां पर हम जो 30 रुपए के लेवल पर अटके हुए थे, हमारी कोई भी क्लोजिंग 30 रुपए के ऊपर नहीं हो रही थी, वो आपको होती हुई दिखाई पड़ेगी। तो इन सब चीजों को आपको यहां पर नोटिस करना चाहिए। डेफिनेटली जिन लोगों ने यहां पर सब्सक्राइब करने की कोशिश की है, स्पेशली रिटेल निवेशक, उनको मुनाफा होना बिल्कुल तय है। यहां पर देखिएगा मेजोरिटी आपको गलती होती हुई दिखाई पड़ेगी और आप खुद देख सकते हैं कि यहां पर जो माइनॉरिटी में लोग बात कर रहे हैं वो बेसिकली किस तरीके के इंस्टीट्यूशंस हैं और यहाँ पर आपको इस चीज़ को बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए कि बड़े लोग कभी भी पैसा खोने के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं करते। हमने पहले भी देखा है किस तरीके से यहाँ पर कुछ बड़े बैंक्स ने दस रुपए के भाव पर इन्वेस्टमेंट करके तकरीबन नब्बे रुपए तक इस स्टॉक को देखेगा ड्राइव किया था और तकरीबन अपनी पच्चीस प्रतिशत की होल्डिंग को बुक किया। कितना बढ़िया मुनाफा उन्होंने बनाया है। तो इन सारी बातों को आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो कहीं खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन इसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू.